सब्सक्राइब कीजिए S K OFFICIAL TECH को और दबाइए इस बेल के आइकॉन को ताकि आप देख सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले। इस वीडियो में हम जानेंगे itel के phone में किसी को call lagate ही call cut जाता है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको phone की सेटिंग में जाना होगा। यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिम वन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको रोमिंग को चालू करना है और यहाँ ओके पर क्लिक करना है तो ये चालू हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको फोर जी कॉलिंग को चालू करना है तो अभी हमने इसे चालू कर दिया है। उसके बाद आपको प्रेफरेड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको वाईफाई कॉलिंग पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको इसे चालू करना है। उसके बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको करियर वीडियो कॉलिंग को भी चालू कर लेना है। तो अभी हमने इसे चालू कर दिया है। और अगर आपके phone में यहाँ पर वोल्ट का ऑप्शन दिखा रहा है तो आपको वोल्ट को भी चालू कर लेना है। उसके बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको सिम टू पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको रोमिंग को चालू करना है और यहाँ ओके पर क्लिक करना है तो ये चालू हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको फोर जी कॉलिंग को चालू करना है तो अभी हमने इसे चालू कर दिया है। उसके बाद आपको प्रेफरेड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको करियर वीडियो कॉलिंग को भी चालू कर लेना है। तो अभी हमने इसे चालू कर दिया है। और अगर आपके phone में यहाँ पर भी वोल्ट का ऑप्शन दिखा रहा है तो आपको वोल्ट को भी चालू कर लेना है। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है। अब आपको अपने phone को स्विच ऑफ करना होगा और फिर से phone को चालू करना है। तो अगली बार हम जब भी किसी को call करेंगे तो call कट नहीं होगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही।